नमस्कार, मैं भाषा और आज मैं आपको ले चलूँगी कलकत्ता के एक ऐसे इलाके में जहाँ पर लोगों का कहना है कि नेता भी बहुत कम जाते हैं। इस इलाके का नाम है बेलगछिया। हावड़ा पार बसता है असली बंगाल और यहाँ पर बहुत बड़े समय से, सालों से कूड़े के ढेर पर बसे हैं लोग। ये लोग मांग कर रहे हैं अलग ढंग की जीवन की, सम्मान की, पानी की। आइए देखते हैं बेलगछिया के लोग इस चुनाव से क्या चाहते हैं, क्या वे अपने नेताओं से कुछ बोल पा रहे हैं, क्या वे अपने नेताओं से यह बता पा रहे हैं अपना दुख दर्द, या सब कुछ वैसा का वैसा ही है जैसा इस राजनीतिक व्यवस्था ने इतने सालों से इस वाल्मीकि समाज के लिए, इस सफ़ाई कर्मचारी समाज के लिए छोड़ रखा है। उनको पालते हैं या बेचते हैं?
हाँ पोसते हैं पोसते हैं।
हाँ? बेचते हैं।
हम्म।
कितना मेहनत लग जाता है?
पालते भी हैं।
पालते भी हैं।
हाँ मेहनत बहुत ज़्यादा है बहुत मेहनत है।
हम्म हम्म।
इधर खाना खिलाना इन लोग को देखभाल करना बहुत मेहनत है। छोटा सा लेके इतना बड़ा करना बच्चा का जैसे पोसना बहुत मेहनत का काम है।
कितना टाइम लग जाता है एक सुअर को बेचने लायक बनाने में?
एक साल।
पहले एक सौ उनतीस विलेज पार्क में रहते थे, उसके बाद वहाँ से बस्ती तोड़ दी गई, उसके बाद यहाँ पर आए हम लोग बेलगछिया भगाड़ में। बेलगछिया भगाड़ में आए हम लोग दो हज़ार दो में, तब से हम लोग यहीं रह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। अभी यहाँ कितने घर हैं और किस किस जाति के क्या क्या काम यहाँ लोग करते हैं?
यहाँ सब सफ़ाई कर्मचारी है और तो कोई बड़ी पोस्ट पे कोई नहीं है, सब सफ़ाई कर्मचारी है, अलग अलग समुदाय के लोग हैं, चमार भी है, सो पासवान भी है, यादव भी है, वाल्मीकि है, कई जात के डोम है।
यहाँ पे जो मकान है ये आप लोगों के अपने नाम पर है?
ना ना, ये हम लोग के नाम पे नहीं है, सरकार की ज़मीन है, हम लोग अपने टाली बाड़ी बनाए हुए हैं।
तो मतलब कभी भी हटाना चाहेगी तो हटा देगी।
हाँ, इसमें कोई शक नहीं, सरकार की ज़मीन है, हम लोग का क्या है।
जिसका पास कोई नौकरी नहीं, चाकरी नहीं है, वो अपना सुअर पोस के अपना बिजनेस कर, घर बार चला रहा है, संसार चला रहा है वो। उसमें तो कोई बड़ा बात नहीं, गरीब आदमी कुछ भी करेगा अपना संसार चलाने के लिए तो कुछ ना कुछ आदमी को नियुक्त करना, काम करना ही पड़ेगा। जैसे देश में लोग गोरू भैंस पालता है, यहाँ सुअर का बिजनेस करता है सब लोग। <clears throat> यही बात है बस, और कुछ नहीं।
और क्या इस कारोबार में कुछ कमाई हो जाती है, कुछ पैसा बच जाता है?
हालांकि थोड़ा बहुत तो फायदा होगा, इसलिए तो लोग पोसते हैं। बीमारी आ गया तो सब खाली,
अच्छा, इसमें बीमारी आ जाती है
बहुत जल्दी। यहाँ तो कम से कम सैकड़ों की तादाद में मर जाता है एक ही दिन में, कोई ठीक नहीं है इसका। अभी बीमारी आया हुआ मुर्गा, कोई जब किसी का घर में मुर्गा तो एक भी नहीं बचा, सब मर गए एक हफ्ते के अंदर ही। हाँ, ये तो कच्चा बिजनेस है, तो जो पशुपालन का जो है ये बिजनेस अच्छा वो मतलब सक्सेसफुल काम होता है, वैसे नष्ट बेसी होता है, बस और कुछ नहीं, यही सब। मतलब एक आदमी, मतलब गरीब आदमी जिसका पास नौकरी नहीं है, कुछ नहीं है, वो इससे गुजारा अपना घर परिवार को चला लेता है, यही बात है बस।
यहाँ पर जब से आप रह रहे हैं यहाँ पे नौकरियों की क्या स्थिति है?
नौकरी की तो स्थिति सेम ही है, सब जगह ही है। जैसे कि यहाँ 2008 में परमिट किया था, उसके बाद कोई परमानेंट पोस्ट में नहीं लिया गया। सभी स्टेट में है, तो यहाँ बंगाल का बोलने से तो नहीं होगा। डेट केस के भी सब हैं, मतलब अस्थाई कर्मचारी अस्थाई में लिए हुए हैं, रोज में साढ़े तीन सौ चार सौ ऐसे रोज है।
मुश्किल यही है मैडम कि हम लोग को एक ठो अच्छा क्वार्टर चाहिए घर का, जो बच्चा लोग का परवरिश हम लोग का अच्छा तरह हो जाए। जैसे कि यहाँ पर माहौल ऐसा है कि यहाँ पर बच्चा लोग का परवरिश भी ठीक से नहीं हो रहा, ऊपर से बहुत मतलब टूटा फूटा घर है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। इसे हम
आपके आदमी क्या करते हैं? आप भी काम करती हैं?
हाँ हाँ, दूसरा घर पे काम करते हैं हम।
क्या करते हैं? काम करते हैं।
हाँ, कारपोरेशन में काम करता है।
और आदमी क्या करते हैं? कॉर्पोरेशन में काम करते हैं। पक्का काम है या कच्चा काम है? मतलब परमानेंट है या ठेके पर है?
पक्का ही काम है, नहीं परमानेंट नहीं है, ठेके पर है।
ठेके पर। आप?
जी, हम भी बाड़ी में काम करते हैं, हमारे आदमी भी वही म्यूनसिपालिटी में काम करते कॉन्ट्रैक्ट में।
कॉन्ट्रैक्ट।
परमानेंट नहीं है।
क्या मुश्किल है सबसे ज़्यादा यहाँ?
यहाँ मुश्किल तो ऐसे यही है, तनख्वाह तो बढ़ता नहीं है, और प्लस ये जो छत है ये सब टूट टूट के आता था, गिरते भी हैं, दीवार ही पूरा भीग जाते हैं, बरसात में तो पूरा पानी भर जाता है, हम बहुत दिक्कत होता है उस समय में, पूरा ये नाला का पानी पूरा घर में डूबा रहता है।
कि उन लोग का तनख्वाह बढ़ी नहीं रहा ना परमिट कर रहा, सात साल से नौकरी कर रहा, सात हजार रुपया में पाँच हजार रुपया में संसार चल रहा।
तो परमिट का कोई हिसाब किताब ही नहीं है।
उसका सा, उसका सात साल, इन लोग का तेरह साल, इन लोग का तेरह चौदह साल हो रहा, उनका सात साल आठ साल हो रहा, परमिट नहीं करा ना तनख्वाह बढ़ रहा, सात हजार रुपये में क्या होता है मैडम पहले बताइए।
परमिट का कोई हिसाब किताब ही नहीं है अभी तक भी।
इसीलिए तो हम लोग मजबूर पे बाहर निकले खटने के लिए। इसलिए हम लोग का हस्बैंड का यदि परमिट कर देता, पैसा बढ़ जाता तो आज हम लोग भी घर पे बैठते थे।
आज हम लोग धुलाई बाड़ी करते फिर रहे हैं, घर घर बर्तन मांजते हैं हैं क्या करें आदमी।
हम्म हम्म।
आज आज अगर परमिट आदमी रहता तो हम लोग को तो, तो इतना दिक्कत नहीं ना उठाना पड़ता।
बेलियस पार्क हावड़ा में बगल में है, वहाँ से उच्छेद करके जब गरीबों को सबको भगाया, सब आके अपना अपना टाली घर बना करके बासा बासी कर रहा है। ऐसी समस्या, सबसे पहले पानी का तकलीफ है यहाँ।
पानी आप बता रहे हैं, पानी और घर दोनों।
हाँ, पानी और घर दोनों
अच्छा, ये बताइए कि अभी ये सब मुद्दे क्या चुनाव में मुद्दे हैं? आप सबके भाषण सुनते होंगे, यहाँ नेता लोग भी आते होंगे, नेता आते हैं यहाँ पर?
आ, यहाँ पर कोई नेता नहीं आ रहे हैं अभी।
यहाँ कोई नेता नहीं आता?
नहीं आता है।
मतलब अभी तक इतने दिन में कोई नेता नहीं आया यहाँ पर?
कोई नहीं आया यहाँ पर। यहाँ पर यदि आता तो यहाँ ऐसा पोजीशन रहता है ये चीज़ का। कुछ तो बदलाव नज़र आता है यहाँ पर। पानी को लेकर, घर को लेकर के यहाँ कितना दिक्कत है। आज कितना आदमी लोग के पास काम नहीं है, बैठे हुए हैं घर पे। कुछ तो बदलाव नज़र आता है इसमें।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम ज्योति है।
क्या काम करती हैं ज्योति जी आप?
हम कुछ नहीं करते हैं, हम घर ही पे रहते हैं, काम करते थे हम एक सौ रुपया वाला तो मेरा काम छूट गया है।
कब छूटा काम?
ये लॉकडाउन में।
लॉकडाउन में।
हम्म।
वोट डालती हैं आप?
हाँ डालते हैं।
क्या लगता है कि आपका जो समस्या है वो चुनाव में कहीं कोई नेता भाषण में बोलता है?
हमको ऐसा कुछ लगता नहीं है।
लगता नहीं है।
नहीं लगता है। बोलते हैं मगर करते नहीं हैं। महंगाई बढ़ा हुआ हर चीज़ में तो इस गैस सिलेंडर में, राशन पानी में, हर चीज़ में महंगाई बढ़ा हुआ है।
आपको उज्ज्वला वाला गैस सिलेंडर मिला था जो मोदी जी ने वादा किया था, वो मिला है फ्री वाला?
नहीं, मेरे पास आधार कार्ड नहीं था और वो दो रुपया वाला कार्ड नहीं था तो नहीं मिला। अभी फ़िलहाल हम बनाए हैं और ये सर्कुलर चालू होगा तो फार्म भरेंगे। अभी हमको
कितने कितने में सिलेंडर खरीदती हैं आप?
हम नौ सौ रुपये में ख़रीदते हैं सिलेंडर।
पहले कितने में आता था?
पहले आता था तो वही चार सौ, तीन सौ तक तक में आ जाता था। अभी तो बहुत ही ज़्यादा महंगा है।
महंगाई तो बढ़ गई है मगर नौकरी तो नहीं मिल रही है कहीं। और कैसे जीवन चलाएगा? घूम घूम के बिक्री करे भी नहीं बिक्री हो रहा है।
आप क्या बेचते हैं?
हम तो अभी मोती माला बेच रहे हैं, नौकरी से तो अच्छा है। जो भी मिल रहा है मेरा अपना दो रुपया भी कमाए, दो सौ भी कमाए, अपना टाइम टू टाइम घर भी चल जाते हैं। दस घंटा नौकरी करो, एक सौ साठ रुपया दे रहा है। जो हिसाब से आदमी खट रहा है उतना मजदूरी नहीं मिल रहा है। कम से कम चार सौ रुपया, तीन सौ, साढ़े तीन सौ होना चाहिए, साढ़े तीन सौ भी आदमी नहीं कमा पा रहा है, क्या करेगा?
मैडम सरकारी नौकरी तो है नहीं।
और सरकार इस पर भी ध्यान नहीं दे रही है कि हाँ गरीबों को, सब आदमी को लेके एक आवाज़ उठाए, फैक्ट्री उक्ट्री क्लब में काम दे, ठीक है, इतना वेतन में एक सरकारी आस्था से लागू होना चाहिए कि दस हज़ार रुपया सैलरी हर लेबर क्वालिटी को होना चाहिए कम से कम।
सात आठ साल हो गए मैडम, मेरा पिताजी गुजर गए थे तो उसके जगह मुझे जॉब मिला था। अभी तक सैलरी मेरे को आठ हज़ार रुपये समथिंग मिलती है, उसमें पी एफ वगैरह कटता है, उसमें गुजारा होता नहीं है। फैमिली, बहू है, बच्चे हैं, पढ़ाई है, लिखाई है, उसमें घर चलता नहीं है। ऐसा भी होता है कि हमारी बीवी अभी जाती है काम करने के लिए बाहर, दूसरों के घर में जाती है, क्योंकि इस महीने में सैलरी में गुजारा होता नहीं है। आर्थिक अवस्था खूब ख़राब मतलब हो जाती है तब, इसीलिए हमारी वाइफ।
अभी जो चुनाव हो रहा है इसमें इस इलाके में भाजपा का जोर है, लोग बता रहे हैं कि भाजपा के पास काफ़ी बढ़त है, क्या वजह लगती है आपको?
देखिए मैडम जी, मैं एक बात बताऊँ, मैं भाजपा की भी बात नहीं कहना चाहूँगा, ना ही TMC की बात करना चाहूँगा। जो अच्छा करेगा वो रहेगा और जो अच्छा नहीं करेगा वो नहीं रहेगा। मैं एक सफाई कर्मचारी के हैसियत से ये बात कह रहा हूँ, और जो नहीं अच्छा करेगा उसको तो कोई भी नहीं चाहेगा उसको इस पार्टी को हम लोग रखें।
कि बंगाल में जो अभी कंडीशन है, अभी तो ना हम BJP को बोल सकते हैं BJP अच्छा करेगी, और ना ही हम TMC को बोल सकते हैं कि वो अच्छा करेगी, क्योंकि दोनों का ही बेस कुछ उलट पलट जैसा हो रहा है।
देखिए, यहाँ जो भेदभाव का जो चलन नहीं है, ये सबसे बड़ी चीज़ चीज़ जो है, लोगों में जागरूकता और लोगों में शिक्षा। इसके विपरीत भी एक बात है, जो बंगाल में पिछले जो लोग कहते हैं चौंतीस साल वामफ्रंट का राज रहा, वामफ्रंट के शासन में जो भी चाहे उन्नति हुई हो ना हुई, जो लोगों की बेसिक ज़रूरत थी वो पूरी हुई हो ना हुई हो, लेकिन वामफ्रंट का एक विचारधारा जो था कि जो मजदूर हैं, मजदूर मजदूर भाई भाई, चाहे वो किसी भी तबके के हों, आप चाहे यूपी में देखिए, चाहे हरियाणा में देखिए, चाहे गुजरात में देखिए, राजस्थान में देखिए, वहाँ के जो राजनीति करने वाले लोग हैं उनकी जो सामाजिक स्थिति है वो बहुत उच्च कोटि की है। लेकिन बंगाल में आप देखेंगे कि जो नीचे तबके के लोग भी हैं, नीचे तबके का मेरे कहने का तात्पर्य है जो गरीब तबके के लोग हैं, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में रिक्शा भी चलाते हैं, वैन भी चलाते हैं, टैक्सी भी चलाते हैं, उनको भी राजनीतिक स्तर पे एक वही मर्यादा दी गई थी। तो सबसे बड़ी चीज़ है जो यहाँ अनटचेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है। इसका ये मेन कारण रहा है कि जो भी मजदूरों को भाई भाई के रूप में जो वो लेफ्ट के शासन में दिया गया और लोग जो शिक्षा शिक्षित रहे यहाँ, ये सबसे बड़ा कारण रहा कि यहाँ छुआछूत नहीं है।
कोलकाता कोलकाता में हावड़ा पार बसी इन Dalit बस्तियों का सवाल बहुत तीखा है और यह सवाल शायद खेला होबो, परिवर्तन, चुपचाप कमल छाप या किसी भी राजनीतिक नारे से बिल्कुल अलग है। ये सवाल है कि किस तरह से इतने सालों में इस समाज को रहने लायक सम्मानजनक जगह क्यों नहीं मिली। वे पूछ रहे हैं तमाम नेताओं से, जानना चाहते हैं जवाब कि आखिर कब तक वे इसी तरह से जीते रहेंगे जहां पर इंसान का होना भी बेमानी सा लगता है। ये तमाम बस्तियां या तो बसी हुई हैं कचड़े के ढेर में, गंदी नालियों के बगल में, घर टूटने को तैयार हैं। यह किस तरह का विकास है? और निश्चित तौर पर ऐसे में विकास का जो झुंझुना केंद्र से बज रहा है वह इन्हें बहुत लुभाना लगता है, इन्हें आकर्षित करता है। और साथ ही साथ यह बार्गेन करना चाहते हैं कि अभी तक की सरकारों ने अगर कुछ नहीं किया तो वे सरकार बदल भी सकते हैं। लेकिन साथ ही उन्हें याद आता है वाम शासन, क्योंकि वाम शासन ने इंसान को इंसान समझा, बराबरी समझी, छुआछूत बंगाल में नहीं रही। इसकी बहुत बड़ी वजह है कि वाम दलों की जो राजनीति रही है, जिसमें वे खुद कहते हैं कि मजदूरों को बराबर की नज़र से देखा जाता था।